रोज़ाना अगर एक कप ग्रीन टी का आप इंटेक करते हैं तो ग्रीन टी आपकी बॉडी को डिटॉक्सीफाई करती है, यानी जितने भी टॉक्सिन्स होते हैं आपकी बॉडी में उनको रिमूव करती है, डाइजेशन को इम्प्रूव करती है, यानी ग्रीन टी पीने से हाजमा बहुत बेहतर रहता है। आपकी स्किन की, आपके हेयर्स की हेल्थ के लिए भी ग्रीन टी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ग्रीन टी एंटी कैंसेरियस भी होती है, यानी जो भी हमारी बॉडी में कैंसर के सेल होते हैं उनको भी रिमूव करती है। रेगुलर एक कप ग्रीन टी का इस्तेमाल आपकी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अक्सर लोग ये समझते हैं कि ग्रीन टी सिर्फ वेट लॉस के लिए पी जाती है, ऐसा नहीं है। ग्रीन टी हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। जिनको वेट लॉस का प्रॉब्लम ना भी हो, यानी कि जो अफराद जिन्हें अपना वेट लॉस नहीं करना है वो भी ग्रीन टी का रेगुलर इस्तेमाल करें। अब बात करते हैं एक्सटर्नल एप्लीकेशन की कि अगर ग्रीन टी को आप एक्सटर्नल अप्लाई करें तो आपके स्किन के लिए ग्रीन टी क्या बेनिफिट्स रखती है। देखिए, अगर ग्रीन टी को आप एक्सटर्नल अप्लाई करते हैं तो ग्रीन टी हमारी स्किन के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। सबसे पहले ग्रीन टी एंटी इन्फ्लेमेटरी होती है, एंटीऑक्सीडेंट्स ग्रीन टी में बहुत ज़्यादा होते हैं, हमारी स्किन के सेल्स को रिपेयर करती है, कोलेजन को बूस्ट करती है, स्किन को हमारी टाइट करती है, फर्म करती है। और अगर हमारी स्किन पर रिंकल्स और फाइन लाइन्स का प्रॉब्लम हो, यानी अगर एजिंग का प्रोसेस हो तो उसे भी रिवर्स करती है। ग्रीन टी में विटामिन ई बहुत ज़्यादा होता है जो हमारी स्किन को हाइड्रेट करता है, मॉइस्चराइज करता है, हमारी स्किन को सॉफ्ट बनाता है। जो भी मार्क्स होते हैं हमारी स्किन पर उसको भी रिमूव करता है। acne pimples के मार्क्स हों या फिर छाइयों का मसला हो, उसके लिए भी ग्रीन टी का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। स्किन की डलनेस को रिमूव करती है और रंगत को भी निखारती है। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ग्रीन टी का एक बहुत स्पेशल फेस वॉश। अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel life with Hina. आज मैं आपके साथ जो फेस वॉश शेयर कर रही हूँ ये आपकी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है और इस फेस वॉश को आप एक दफ़ा बना के अपने पास रख लीजिए तो पूरे वीक आप आसानी से इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इस फेस वॉश को बनाने के लिए सबसे पहले मैं ले रही हूँ यहाँ पर तकरीबन दो ग्लास पानी। दो ग्लास पानी में मैं ऐड कर दूँगी एक साशे ग्रीन टी का। आप इस तरह से साशे को खोल लीजिएगा और इसमें ऐड कर दीजिएगा। दूसरी चीज़ जो मैं इसमें शामिल करूँगी वो है ये दस से बारह पुदीने की पत्तियाँ। पुदीना भी हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, रंगत को निखारता है, दाग धब्बों को साफ़ करता है, स्किन को डीप क्लीन करता है, हाइड्रेट करता है, एक्सफोलिएट करता है, acne pimples के मार्क्स को रिमूव करता है। अगर आप पुदीने का इस्तेमाल अपने फेस के लिए करते हैं तो acne pimple आपके फेस पे होंगे ही नहीं। dark spots को भी रिमूव करता है और एजिंग के प्रोसेस को भी स्लो करता है। अब इस पानी को आप अच्छी तरह से पका लीजिए। इतना पकाइए कि पानी आपका हाफ रह जाए। जब पानी आपका हाफ रह जाए तो आप चूल्हा बंद कर दीजिए और इस पानी को बिल्कुल मुकम्मल तौर पर ठंडा कर लीजिए। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ दो से ढाई टेबल स्पून के करीब मुल्तानी मिट्टी। मेरे पास पिसी हुई मुल्तानी मिट्टी है तो मैं पिसी हुई मुल्तानी मिट्टी का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास साबुत वाली मुल्तानी मिट्टी हो तो आप थोड़ी देर पहले उसको थोड़े से पानी में भिगो के रख दीजिएगा। मुल्तानी मिट्टी भी हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, पोर्स को टाइट करती है, कॉम्प्लेक्शन को फेयर करती है, दाग धब्बे निशानात को साफ़ करती है, एंटी एजिंग भी होती है मुल्तानी मिट्टी। मुल्तानी मिट्टी का इस्तेमाल गर्मियों में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है और ख़ासकर ऑयली स्किन वालों के लिए तो मुल्तानी मिट्टी और भी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। जो भी एक्सेस ऑयल होता है उसको रिमूव कर देती है, हमारी स्किन को बहुत डीप क्लीन करती है मुल्तानी मिट्टी। तो यहाँ पर दो से ढाई टेबल स्पून मैं मुल्तानी मिट्टी की ले रही हूँ। अब इसमें ऐड कर दूंगी मैं तकरीबन हाफ टी स्पून के करीब संदल का पाउडर। संदल का पाउडर भी हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, हमारे रंग को साफ़ करता है, दाग धब्बे निशानात को साफ़ करता है, एंटी एजिंग होता है, रिंकल्स को, फाइन लाइंस को रिमूव करता है। और गर्मियों में तो इसका इस्तेमाल और भी ज़्यादा फ़ायदेमंद है क्योंकि गर्मियों में acne pimple का प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होता है। संदल का इस्तेमाल acne pimple को भी रोकता है। तो गर्मियों में संदल का इस्तेमाल ज़रूर करें अपनी स्किन के लिए और मुल्तानी मिट्टी के साथ जब आप संदल का इस्तेमाल करेंगे तो ये और भी ज़्यादा इफेक्टिव है। अब मैं इसमें शामिल कर दूंगी हाफ टेबल स्पून कस्तूरी हल्दी। मैं यहाँ पर कस्तूरी हल्दी का इस्तेमाल कर रही हूँ जिसे अम्बा हल्दी भी कहते हैं, वाइल्ड टर्मेरिक भी कहते हैं। आप भी कोशिश कीजिएगा कि कस्तूरी हल्दी का ही इस्तेमाल करें क्योंकि कस्तूरी हल्दी हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। मार्क्स को रिमूव करती है, acne pimple के हों या छाइयों के हों, दोनों ही मार्क्स को रिमूव करने के लिए कस्तूरी हल्दी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। कस्तूरी हल्दी हमारे रंग को भी साफ़ करती है। अगर आप किचन वाली हल्दी यूज़ करेंगे तो आपको वो बेनिफिट बिल्कुल नहीं मिलेंगे जो आपको कस्तूरी हल्दी से मिलेंगे। तो कोशिश कीजिएगा कि आप कस्तूरी हल्दी का ही इस्तेमाल करें। अब इन तीनों पाउडर्स को आप मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद अब जो पानी मैंने प्रिपेयर करके रखा हुआ है ग्रीन टी और पुदीने का, वो मैं इसमें ऐड करूँगी और इसका पेस्ट बनाऊँगी। पानी एकदम सारा नहीं ऐड कीजिएगा, थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते जाइएगा और इसको मिक्स करते जाइएगा। इस फेस वॉश की कंसिस्टेंसी आप ऐसी रखेंगे कि ना बहुत गाढ़ा हो ना बहुत ज़्यादा पतला हो, बस ऐसी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए कि आप आसानी से इसको अप्लाई कर लें। अगर ये पानी आपका बच जाता है तो ये वेस्ट नहीं होगा, इसको आप एज अ टोनर यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप चाहें ज़्यादा बना लीजिए और एज अ टोनर आप इसको गर्मियों में इस्तेमाल करें, बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। चलते फिरते इसका स्प्रे कर लीजिए। इसमें ग्रीन टी है और पुदीना दोनों ही चीज़ें स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हैं। और आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी कस्तूरी हल्दी भी ऐड कर लीजिए तो ये और भी ज़्यादा इफेक्टिव हो जाएगा, रंगत को भी साफ़ करेगा, आपकी स्किन को हाइड्रेट रखेगा और फ्रेश रखेगा, ग्लोई बनाएगा। तो आप चाहें तो यहाँ पर ज़्यादा पानी प्रिपेयर करके इसी रेमेडी से आप एक टोनर भी प्रिपेयर कर सकते हैं। अब यहाँ पर ये सारी चीज़ें बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो गई हैं। अगर आप साबुत मुल्तानी मिट्टी लें और आपको लगे कि ये अच्छी तरह से मिक्स नहीं हो रही है तो आप उसको मिक्सी में डाल के थोड़ा सा ग्राइंड कर लीजिएगा ताकि बिल्कुल स्मूथ सा एक पेस्ट तैयार हो जाएगा हमारे पास। अब इसको आप भर लीजिएगा किसी बॉटल में। देखिए मैं यहाँ पर कोई साबुन या कोई फेस वॉश ऐड नहीं कर रही हूँ क्योंकि मैं बना रही हूँ इसको बिल्कुल केमिकल फ्री। अगर आप चाहें तो यहाँ पर फेस वॉश ऐड कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि इसमें झाग बने तो आप यहाँ पर दो से तीन टेबल स्पून फेस वॉश जो भी आप यूज़ करते हो वो ऐड कर लीजिए। और अगर आप चाहें तो साबुन भी ऐड कर सकते हैं डबल बॉयलर मेथड से, या ओवन में आप साबुन को थोड़ा सा मेल्ट कर लीजिए और इसमें शामिल कर लीजिए तो इसमें झाग भी बन जाएगी। लेकिन मैं यहाँ पर इसमें कोई चीज़ ऐड नहीं कर रही क्योंकि मैं इसको बिल्कुल केमिकल फ्री बना रही हूँ। ये एक वीक तक फ्रिज में आप रखेंगे, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। किसी बॉटल में भर लीजिए और फ्रिज में रख दीजिए। दिन में दो दफ़ा तीन दफ़ा आप इससे अपना फेस वॉश कीजिए, अप्लाई करने का तरीक़ा ये है कि पहले आप अपने फेस को अच्छी तरह से पानी से गीला कर लीजिए, फिर ये फेस वॉश आप निकालेंगे अपने हाथ पर, अच्छी तरह से अपने फेस पर अप्लाई करेंगे। अप्लाई करने के बाद कम अज़ कम 10 मिनट के लिए अपने फेस पर इसको आप लगे रहने दीजिएगा। हल्के हल्के सर्कुलर मोशन में आप अपने फेस का मसाज कीजिएगा ताकि अच्छे से इसके बेनिफिट्स आपकी स्किन के अंदर चले जाएं। 10 मिनट के बाद अपने फेस को आप वॉश कर देंगे। बिलीव मी, बिल्कुल डीप आपका फेस क्लीन हो जाएगा। मुल्तानी मिट्टी बहुत अच्छे से क्लीन करती है हमारे फेस को और उसमें जो चीज़ें शामिल हैं, संदल का पाउडर, कस्तूरी हल्दी, ग्रीन टी और पुदीना, ये सारी ही चीज़ें हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हैं। एक बार इस फेस वॉश को बना के आप ज़रूर ट्राई करें और ख़ासकर इस गर्मी के लिए तो ये फेस वॉश बहुत ज़्यादा ही अमेजिंग है। और साथ ही इस टोनर को भी आप प्रिपेयर कर लीजिएगा, ज़्यादा प्रिपेयर कर लीजिएगा, फिर किसी स्प्रे बॉटल में इसको भर लीजिएगा और एक वीक आप आराम से इसको फ्रिज में रख के यूज़ कर सकते हैं। स्किन आपकी हाइड्रेट रहेगी, सॉफ्ट रहेगी, ग्लोई रहेगी। तो गर्मियों में इसको बना के ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, फ्रेंड्स में फैमिली में शेयर कर दीजिए और अगर चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साथ ही बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करके ऑल पर ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा ताकि फ्यूचर में आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस आपको मिल सकें। रखिएगा अपना बहुत सारा ख्याल, मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।